हेलो व्रीवन वेलकम बैक टू पुलकित पाए आज किस वीडियो में हम लोग देखेंगे अपना खुद का एक डिवाइस स्ट्रमिलेशन गेम क्रेट करके सो बेन टाम वेच करें शूरू करते हैं आज की वीडियो सो काईज हम लोग अपनी कोड स्क्रीन पर और सबसे पहले हम लोग अपना एक मोडूल इंपूर्ट करेंगे रेंडम यह मोडूल हमारा नंबर कैस करने में हेल्प करेंगा उसके बाद हम लोग एक वाइल लूप क्रेट करते हैं वाइल लूप और फिर हम लोग अपने एक प् यानि कि अगर हमारा user 1 press करेगा तो हमारा device roll होगा 2 press करेगा तो वो exit हो जाएगा बट वो press करने के लिए हम लोग को user से value लेनी पड़ेगी तो हम लोग लेते है user int input input what do you want to do आप क्या करना चाहते हो हमको इसमें बता दीजिए ठीक है इसके बाद हम लोग if condition create करता है if user equals to one अगर हमारा user ने one दिया then थोड़ी सी हम लोग decoration के साथ लिखेंगे rolling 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 और उसके बाद print random dot rand int अब इसमें लोग को range देनी है वो कहां से कहां तक कहां से कहां तक कि कोई भी एक random value select करेगा तो as usual जो device में हमारी 1260 होती है तो इसमें भी हम लोग 1260 देंगे again हम लोग print करते हैं और इसको थोड़ा सा old decoration में कर देते हैं else e-l-s-e-s यह वर्ण हमारा break हो जाएगा b-r-e-a-k तो यह हमारा program तयार हो गया easily अगर user one press करेगा तो हमारा device roll होगा वो two press करेगा तो exit हो जाएगा तो एक बार हम लोग device roll करके देखते हैं हमारा आगे इसमें one थोड़ा सा ओपर कर लेते हैं अब हम लोग दुबार try करके देखते हैं हमारा दुबारा इसमें आगे हमारी value two दुबारा करते है three दुबारा करते है six दुबारा roll करते है four दुबारा roll करते है five again two तो अगर आप लोग के पास कभी भी ऐसा हो device आप लोग, जो dice होगा, वो खो जाए, तो आप लोग इस program को use कर सकते हैं, बहुत इच्छा program है, किसी भी device device को use कर लिए, अब अगर हम लोग को इस program से exit करना है, तो हम लोग 2 प्रेस करके easily exit कर सकते हैं, तो कैसा लगा यह program, प्राइब कर दो